यदि आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूँ कि हमारी प्लेलिस्ट पर जाके फर्स्ट लेक्चर से चीज़ों को देखें, जिसमें चीज़ें आपको ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर समझ में आएंगी। साथ ही बताना चाहता हूँ, जो भी लेक्चर आप देखते हैं उसे कंप्लीट देखिएगा, कोई भी एक लेक्चर आप कंप्लीट पढ़िए। इसके बाद आप किसी भी बुक को उठाइए या फिर किसी भी एग्जाम के क्वेश्चन को उठाइए और लगाने की कोशिश करें, जिसमें आप देखेंगे आप हंड्रेड एंड वन परसेंट चीज़ों को कर पा रहे होंगे। और साथ ही बताना चाहता हूँ, इस चैनल पर मैं मैथ्स का कंप्लीट सिलेबस करा रहा हूँ। यदि आप मेरे साथ सिलेबस कंप्लीट करना चाहते हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं आज की क्लास की ओर। हेलो गाइस, मैं हूं सौरभ व्यास, आपके अपने इस YouTube channel maths with Saurabh Vyas में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो हमारा बताना चाहता हूं, आज हम कॉइन वाले क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। तो आज देखते हैं कि हमारे कॉइन वाले क्वेश्चन हमें किस तरीके से करने हैं, बेसिक क्या है उसका, हम सब चीज़ों पर बात करते हैं, ठीक है। देखते हैं इस क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है। तो इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है एक बैग में एक रुपये, एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के कुछ सिक्के हैं, जिनका रेशियो बताया गया है कि सामान्य रेशियो। कभी भी हमें क्या लिखना होता है, सामान्य रेशियो लिखना होता है, तो हम क्या करेंगे, इसको one ratio one ratio one one कर देंगे, यानी कि एक समान है। जितने हमारे पास एक रुपये के कॉइन हैं उतने ही पचास पैसे के हैं, और साथ ही बताया गया है उतने ही मेरे पास किसके हैं, पच्चीस पैसे के भी कॉइन है, ये बताया गया। साथ ही बताया गया जो टोटल मनी आप काउंट करोगे इसमें तो कितनी निकलेगी, थर्टी फाइव रुपीज़ निकलेगी, जो कि एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के कॉइन है। इतनी जानकारी हमें हमारे क्वेश्चन में दी गई है। अब मैं इसमें आपको समझाना चाहता हूँ कि जब भी कभी आपको क्या होगा, इस टाइप का क्वेश्चन आएगा, इस पर दो प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। कौन सा, अभी तो क्या दिया गया है, टोटल अमाउंट दिया गया है, और क्या दिया गया है, नंबर ऑफ कॉइन्स दिए गए हैं। कई बार क्या होता है, जो सेकंड टाइप का क्वेश्चन होता है वहां पर नंबर ऑफ कॉइन आपको टोटल दे देगा, और जो पैसा वो <clears throat> जो आपको रेशियो दिया जाएगा तो वो आपको दी जाएगी वैल्यू ऑफ कॉइन, ठीक है। तो हमें क्या दिया जाता है, इन्हीं दोनों चीज़ों पर चेंजेस होता है, या तो वो टोटल मनी देगा तो यहाँ पर क्या दिया जाएगा, कॉइन का रेशियो दिया जाएगा, ठीक है, जिससे हम यहाँ पर रुपीस का रेशियो निकालेंगे और इससे डिवाइड कर देंगे, ठीक, पहली बात। और यदि वो दूसरे वाले टाइप में बात कराता है तो यहाँ पर नंबर ऑफ कॉइन दिया जाएगा, तो मुझे यहाँ पर जो रेशियो दिया जाएगा वो वैल्यू ऑफ कॉइन का दिया जाएगा, जिससे हम क्या निकालेंगे, नंबर ऑफ कॉइन निकालेंगे और उसको उससे डिवाइड कर देंगे। तो वो नेक्स्ट में आएगा, मैं उसमें बता दूंगा, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन पे हम जरा बात कर लेते हैं, ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है यहाँ से, तो आप देखोगे मेरे पास क्या है, टोटल अमाउंट है, तो मैं यहाँ से ये देख लूँ कि इसकी number of value, sorry value of coin कितने रहे होंगे, यानी हर एक कॉइन की कितनी वैल्यू रही होगी, हमें इस चीज़ पर बात करना है। तो मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ भाई कि वैल्यू ऑफ वैल्यू ऑफ मैं क्या कर रहा हूँ, कॉइन्स निकाल रहा हूँ, ठीक है। मैं यदि से पूछूँ वैल्यू ऑफ कॉइन, यदि आपके पास एक रेशियो है, ठीक है, सॉरी मैं ऐसा बात करता हूँ कि आपके पास एक सिक्का है और एक रुपए का है, तो उसका पैसों में मैं बात करूँ तो कितने होंगे, तो आप कहोगे एक रुपए होंगे। या मैं बोलूँ उस एक सिक्के की वैल्यू कितनी है, तो आप कहोगे सर एक रुपये होगी। ये चीज़ तो आपको समझ आ गई होगी, आप कहोगे बिल्कुल। मैं आपसे पूछूँ या फिर इस चीज़ को भी थोड़ी देर के लिए समझते हैं कि एक रुपये बराबर जो होता है हमारे पास कितना होता है, हंड्रेड पैसे होते हैं। कितने होते हैं, हंड्रेड पैसे होते हैं। अब मुझे यहाँ पर ये जो दिया गया है पचास पैसे का एक सिक्का दिया गया है, कितना दिया गया है कि पचास पैसे का एक सिक्का है। तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी, ये भाई पचास पैसे का एक सिक्का था, अब इसको मैं कन्वर्ट किस में कर रहा हूँ, एक रुपये में कर रहा हूँ। तो आप देखोगे ये वन से जाएगा और ये किससे जा रहा होगा, टू से जाएगा। तो इसकी जो मैं वैल्यू निकालूंगा भाई यहाँ से कितनी आ जाएगी, वन बाय टू आ जाएगी। मैं इसी तरीके से बात करूँ किसकी, अब आपको निकालना है किसकी, मान लेते हैं पच्चीस पैसे की, तो भाई ये कितने बार कटेगा हंड्रेड इससे, तो आप देखोगे फोर टाइम्स जाएगा। तो हमने देखी रुपए में जब हमने इनको कन्वर्ट किया तो इनकी वैल्यू कितनी आ रही है, इसकी तो one ratio one by two ratio one by four आ गई। लेकिन आपने हमारे प्रीवियस वीडियो देखे हैं तो मैंने उसमें आपको बताया था जहां भी रेशियो होता है उसमें हम चीज़ें फ्रैक्शन में नहीं आना चाहिए, क्योंकि रेशियो हमारा फ्रैक्शन पसंद नहीं करता है। कौन नहीं करता, रेशियो में कोई भी चीज़ फ्रैक्शन पसंद नहीं करता। तो मैं क्या करूँगा, इस फ्रैक्शन को हटाने के लिए इनके एलसीएम से इसमें पूरे में डिवाइड कर दूंगा। तो यहाँ चार से करोगे तो ये तो फोर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कितना बचेगा, दो बचेगा, और आप यहाँ पर देखोगे तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो हमारी ये वैल्यू एक की मैं बात करूँ, वैल्यू ऑफ कॉइन की, तो कितनी आ गई, तो आप देखोगे इसका मैं सम कर लूँगा, कितना आ रहा है, सात रुपये आ रहा है। बट क्वेश्चन के हिसाब से हमें कितना दिया गया है, तो आप देखोगे थर्टी फाइव रुपीज़ तो मुझे क्वेश्चन के हिसाब से देखा दिया गया है, और जो मैंने रेशियो के हिसाब से निकाला है भाई वो कितने रेशियो आ रहे हैं, सेवन रेशियो आ रहे हैं। मुझे बोला गया है तो प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है भाई कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। मैं बोलूं यहाँ से आप इसको काटेंगे कितने बार जाएगा, आप देखोगे फाइव टाइम्स जा रहा है, यानी पाँच आ रहा है। अब मैं इस पाँच का इसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा, आप देखोगे पाँच दूनी पाँच चौका बीस आ जाएगा। कितने रुपए आ रहे हैं भाई यहाँ से, बीस रुपए आ रहे हैं। मैंने कहा पाँच रुपये एक की वैल्यू आ रही है क्योंकि ये रुपीस था, तो यहाँ क्या आएगा, रुपीस ही में आंसर आएगा। और इसका यहाँ रखोगे तो हमें पता चला जो एक रुपये के सिक्के थे उनकी वैल्यू कितनी आ रही है, बीस रुपये आ रही है। मैं बात करूँ इसकी तो आप देखोगे पाँच दूनी दस रुपये इनकी कीमत आ जाएगी। कितनी आएगी, दस रुपये इनकी कीमत आ जाएगी। और मैं बात करूँ यहाँ पर कितने होंगे तो आप देखोगे फाइव रुपीज़ यहाँ पर ये वाले रहे होंगे। ये चीज़ यहाँ पर आई समझ में। अब मैं पूछूं आपसे कि मेरे जेब में बीस रुपये डले हैं, कितने डले हैं, बीस रुपये डले हैं और एक एक के सिक्के हैं तो कितने सिक्के होंगे? तो आप तुरंत कहोगे सर आपके पास ना ट्वेंटी कॉइन होंगे। कितने होंगे? ट्वेंटी कॉइन्स होंगे। मैंने कहा ओके। मैं पूछूं आपसे अब यदि पूछना चाहूं कि मेरे पास दस रुपये डले हैं और सभी पचास पचास पैसे के सिक्के हैं, तो एक रुपये बनाने के लिए दो सिक्कों की ज़रूरत पड़ती है पचास पैसे की, ठीक है, और दस रुपये हैं और एक के लिए दो पड़ती, तो आप क्या करोगे, इसको इससे दुगने चाहिए होंगे, दस के दुगने हो जाएंगे, तो आप देखोगे यहाँ पर भी मुझे कितने बीस ही कॉइन्स की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, ये भी चीज़ समझ आई होगी। अब एक रुपये के लिए या सौ पैसे बनाने के लिए मैं पूछूं पच्चीस पैसों के कितने की ज़रूरत पड़ती है, तो चार सिक्कों की ज़रूरत पड़ती है। एक रुपये के लिए जब चार सिक्कों की ज़रूरत पड़ती है तो पाँच रुपये बनाने के लिए कितने की पड़ेगी, बीस सिक्कों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो हम देखते हैं कि हमारा कितना आ गया, हर एक के प्रत्येक कॉइन कितने कितने हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी कॉइन है। तो इसमें हमने देखा हमारा जो आंसर दिया गया है बी ऑप्शन में दिया गया है। इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि टोटल अमाउंट जो दिया गया है थर्टी फोर पॉइंट फाइव रुपीज़ दिया गया है और एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के हमें क्या दिए गए हैं, कॉइन दिए गए हैं, जिनका साथ ही मुझे रेशियो भी बताया गया है कि अंडर रूट थ्री सिक्सटी नाइन, ठीक है, फिर बताया गया है ratio three under root ninety nine, फिर देखोगे रेशियो टेन अंडर रूट इलेवन बताया गया। ये मुझे क्या दिया गया है, नंबर ऑफ कॉइन्स का रेशियो मुझे इस क्वेश्चन में ये दिया गया है, ठीक है। अब इससे हमें जो देखना होगा कि हमें क्या दिया गया है, नंबर ऑफ कॉइन का रेशियो दिया गया है। यहाँ पर क्या दिया गया, मैंने देखा पैसा दिया गया है, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, इस कॉइन से पैसे में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जो पैसे की रेशियो में वैल्यू आएगी उसको मैं ले जाकर यहाँ पर रख दूंगा और जिससे हमारा आंसर आ रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, इसको सॉल्व करना होगा, तो कर लेते हैं भाई। अब यदि आपको याद है, ठीक है, तो ये क्या होगा, चलो इसको मैं सॉल्व करता हूँ। तो मैं आपसे कहूँ थर्टी सिक्स इंटू आप इलेवन करिएगा तो आपको यही वैल्यू मिल जाएगी। आप कहोगे ओके, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैंने देखा यहाँ पर क्या है, थ्री है, ठीक है, तो ये तो कितना है, थ्री है, अंडर रूट इसका क्या कर सकता हूँ मैं, नाइन इलेवन, नाइन इंटू इलेवन करूँगा तो नाइन्टी नाइन आ जाएगा, आप कहोगे बिल्कुल आ जाएगा। और ये तो मुझे क्या दिया गया है, टेन इलेवन मुझे ये पहले ही से गिवन है, ठीक है। अब मैं इसको खोलता हूँ भाई, यहाँ से कितना होगा, थर्टी सिक्स का रूट मैं बाहर निकालूंगा तो ये कितना आएगा, सिक्स अंडर रूट इलेवन यहाँ रह जाएगा। आप कहोगे ठीक है। नाइन का मैं थ्री बाहर निकालूंगा तो थ्री इंटू थ्री होकर कितना जाएगा, नाइन आ जाएगा और अंडर रूट इलेवन यहाँ पर रह जाएगा। और यहाँ पर आप देखोगे तो कितना है, टेन अंडर रूट अलेवन आ जाएगा। ये चीज़ आपको समझ आई होगी, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस अलेवन अंडर रूट से सारे से काट दिया तो मेरे पास जो नंबर ऑफ कॉइन का एक्चुअल आ गया। अब मैं बोलूँ नंबर ऑफ कॉइन का जो आपके पास रेशियो आया है वो कितना आ गया, सिक्स नाइन और टेन आ गया है, ठीक है। ये बात। अब मैं इसको किस में कन्वर्ट कर रहा हूँ, number sorry value of coin में कर रहा हूँ। किस में कर रहा हूँ, वैल्यू ऑफ कॉइन में हम करते हैं कि इनकी वैल्यू कितनी होगी, ठीक है। अब हम जरा इस पर बात करते हैं कि वैल्यू ऑफ कॉइन्स क्या हो जाएगी। तो देखिए मैं कहूँ आपसे एक रुपए के छः सिक्के मेरे जेब में पड़े तो कितने रुपए होंगे, आप कहोगे सर सिक्स रुपीज़ होंगे आपके पास। तो ये तो कितना जाएगा यहाँ से, छः रुपये आ जाएगा। ओके, मैंने कहा पचास पैसे के नौ सिक्के पड़े हैं मेरे पास, पचास पैसे के नौ सिक्के पड़े हैं मेरे पास, तो आप नाइन इंटू फाइव करोगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव पॉइंट जीरो। और एक रुपये देखो ऐसे भी करके देख सकते हो आप, पचास पैसे इंटू नाइन सिक्के आपके पास पड़े हैं तो कितने हो जाएंगे, आप देखोगे चार सौ पचास रुपये हो गए हैं। और हमें पता है एक रुपये में कितने होते हैं, सौ पैसे होते हैं, तो यहाँ पर क्या लगा दो, पॉइंट लगा दो, तो चार रुपये पचास पैसे आपके पास क्या हो जाएंगे भाई, हमें पता चला पचास पैसे वाले हो जाएंगे। तो इसको तो मैं क्या लिखता हूँ, नाइन बाई मैंने टू लिख दिया यहाँ से, पहली बात। अब एक चीज़ और ज़रा यहाँ पर ध्यान दो कि दस पैसे के मेरे पास दस सिक्के हैं, एक रुपये बनाने के लिए मेरे भाई कितने पैसों की ज़रूरत है, सौ पैसों की ज़रूरत है, और मेरे पास दस पैसे पड़े हुए हैं, दस पैसों के दस सिक्के हैं, तो कितना होगा, आप कहोगे सौ पैसे बन जाएंगे सर। यानी मुझे समझ आया मेरे पास कितने रुपए पड़े हैं भाई, एक रुपये पड़ा होगा कि नहीं पड़ा होगा, आप कहोगे बिल्कुल पड़ा होगा। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब हमने पढ़ा था कि फ्रैक्शन में, सॉरी रेशियो में फ्रैक्शन नहीं आना चाहिए, तो मुझे इस दो को हटाना है, तो हर जगह मैं क्या कर दूंगा, मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो मैंने देखा ये रेशियो क्या हो जाएगा, तो आप देखोगे यहाँ पर तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, ये तो नाइन ही रहेगा, और यहाँ से कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। अब हमने देखा हमारे पास कितना आ रहा है, तो सॉरी चौदह और तेईस रुपये आ रहा है हमारा, कितना आ रहा है, तेईस। टोटल की वैल्यू हमें कितनी दी गई है, थर्टी फोर पॉइंट फाइव दिया गया है, और हमारे हिसाब से कितना आ रहा है, तेईस रुपये आ रहा है। इसका आंसर कितना आ रहा है, तेईस रेशियो आ रहा है, ठीक है। और जो पूछा गया है उससे हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमसे पूछा गया है दस पैसे के सिक्कों की संख्या बताएं, तो दस पैसे के हमारे हिसाब से कितनी आ रही है, आप कहोगे सर दो रुपये आ रही है। इसको मैं इससे काटूंगा तो तीन पाँच छः, पंद्रह हो जाएगा, तो हाँ भाई ठीक है, तो ये कितने बार जाएगा, पंद्रह बार जाएगा, तो पंद्रह दूनी तीस आ जाएगा। कितने रहे होंगे भाई, थर्टी रहे होंगे। तो हमने देखा हमारा ऑप्शन जो है कितना है, सी ऑप्शन आएगा।
आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या-क्या बताया गया है। तो आप देखोगे मुझे दिया गया है टोटल नंबर ऑफ कॉइन की नंबर ऑफ कॉइन या सिक्कों की संख्या कितनी बताई गई है, 590 सिक्के हैं हमारे पास, जिसमें बताया गया है कि एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं। साथ ही बोला गया है कि वैल्यू ऑफ कॉइन मुझे ये दिया गया है। अब इसको क्या करना है, हमें कुछ नहीं है, इसको सॉल्व कर लेंगे और हमें पता चल जाएगा वैल्यू ऑफ कॉइन क्या है। तो आप देखोगे कुछ नहीं करना है, इसका एक टाइम करोगे तो हमारा इसको जब आप सॉल्व करोगे तो कितना आ रहा होगा, थ्री तो ये रहेगा ही भाई, यहाँ पर हो जाएगा three four three upon two sixteen आ जाएगा, ठीक है। इस यहाँ तो कुछ नहीं है, यहाँ तो वन का वन ही है, ठीक है। इसको करोगे तो हमारा कितना हो जाएगा, आप देखोगे अंडर रूट वन ट्वेंटी फाइव कितना आ रहा है, हाँ वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा हमारा, यहाँ से कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव अपॉन जो है कितना है ट्वेंटी सेवन। आपको क्यूब याद होने चाहिए, तो आपको थर्टी तक मिनिमम क्यूब याद करने हैं। आइए देखते हैं ये किसका होगा। तो हमने देखा ये कितने का है, सेवन का है, ठीक है। और मैं बात करूँ दो सौ सोलह किसका होता है, सिक्स का होता है, पहली बात, ठीक है। यहाँ तो मुझे क्यूब की ज़रूरत है नहीं, तो यहाँ से तो बन ही आ जाएगा। <coughs> सॉरी, इसको देखोगे तो 125 हमारा किसका होता है, तो आप कहोगे सर 5 का होता है। किसका होता है, 5 का होता है। और यहाँ से मैं बात करूँ 27 किसका होता है, तो आप कहोगे 3 का होगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, मुझे क्या है रेशियो में फ्रैक्शन चाहिए नहीं है, तो मैंने देखा इस फ्रैक्शन को हटाने के लिए इन दोनों का एलसीएम कितना है, 6 से मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो यहाँ पर तो हमारा 6 बचेगा, और जब यहाँ पर 6 से मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। और 6 से जब आप मल्टीप्लाई करोगे ये दो बार जाएगा, तो ये कितना बन जाएगा, यहाँ पर आपका 10 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। तो मैं पूछूं वैल्यू ऑफ कॉइन, क्या वैल्यू ऑफ कॉइन आपको क्या दी गई है, तो आप देखोगे यही दिया गया है, ठीक है। अब मैं बोलूं आपके पास एक एक रुपए के सिक्के हैं, ठीक है, सात रुपये आपके जेब में डले हैं और उनकी क्वांटिटी एक रुपये का एक सिक्का है, तो कितने सिक्के होने चाहिए, तो आपको समझ आएगा कि आपके पास जो डले होंगे सात सिक्के डले होंगे। तो मैं क्या निकाल रहा हूँ भाई, यहाँ से नंबर ऑफ कॉइन्स निकाल रहा हूँ। ये मुझे क्या दी है, नंबर ऑफ वैल्यू दी हुई, सात रुपये हैं आपके जेब में, सारे के सारे यदि एक एक रुपये के हों तो कितने सिक्के डले होंगे, तो आप कहोगे सात रुपये डले होंगे। ओके, मैं कहूँ आपके पास छः रुपये हैं, कितने रुपये हैं, छः रुपये हैं और पचास पैसे के सारे, तो मैं कहूँ एक रुपये में कितने सिक्के होते हैं, तो आप कहोगे सर पचास पैसे के दो सिक्के होते हैं। मैंने कहा ओके, लेकिन मैंने कहा एक रुपये में जब दो सिक्के होते हैं और आपके जेब में छः रुपये डले हैं तो कितने सिक्के होंगे, तो आप तुरंत कहोगे सर बारह सिक्के हमारे पास होंगे। कितने सिक्के होंगे मेरे भाई, यहाँ से आपको समझ आएगा कि आपके पास सॉरी बारह सिक्के होंगे। कितने होंगे, बारह सिक्के होंगे। ये चीज़ यदि आपको समझ आई है तो अब आ जाते हैं हम किस पे, पच्चीस पैसे के, ठीक है।
मैं बोलूं 25 पैसे के 10 रुपये हैं आपके पास, कितने हैं? 10 रुपये हैं। ओके, मैंने कहा 10 रुपये आपके पास हैं, लेकिन मुझे एक चीज़ बताएं, एक रुपये में 25 पैसे के कितने सिक्के होते हैं? तो आप कहोगे सर 4 होते हैं, ठीक है, क्योंकि 25 पैसे के जो होते हैं वो 4 होते हैं, क्योंकि 100 पैसे का एक रुपये होता है, तो आप 25 25 चार बार करेंगे तभी 100 आएगा। यानी मुझे समझ आया, आपको भी समझ आया कि एक रुपये में 4 सिक्के होंगे किसके? 25 पैसे के। और मुझे चाहिए कितने रुपए के हैं? 10 रुपए के। तो मैं इससे 10 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो आप देखोगे यहाँ पर जो आ रहा होगा नंबर ऑफ कॉइन हमारे कितने आ जाएंगे? 40 आ जाएंगे। यहाँ तक I hope कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। अब हम बढ़ते हैं हमारे आगे कॉन्सेप्ट पर। तो हमें ने देखा कि टोटल नंबर ऑफ कॉइन कितने दिए गए हैं मुझे, तो आप कहोगे 590 दिए गए हैं, ठीक है, लेकिन हमारे हिसाब से कितने आ रहे हैं? तो 19 और ये 59 आ रहे हैं, ठीक है। और हमसे पूछी किसकी संख्या गई है, तो हम देख लेते हैं। तो हमसे पूछा गया है 50 पैसे के कितने होंगे, तो बस 50 पैसे के हमारे हिसाब से कितने आ रहे थे? 12 आ रहे थे। इसको इससे काट दोगे तो कितने बार जाएगा? एक बार कट जाएगा, 10 आ जाएगा यहाँ से, यानी 120 कॉइन होने चाहिए भाई। तो आंसर देखते हैं क्या दिया गया है, किस ऑप्शन में दिया गया है, तो सी ऑप्शन में हमें आंसर दिया गया है। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या बताया गया। तो मुझे बताया गया है एक बॉक्स में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के फिफ्टी सिक्स रुपीस दिए गए हैं। कितना है भाई? यदि मैं टोटल अमाउंट निकालूं तो उनका कितना आएगा? फिफ्टी सिक्स रुपीज़ आएगा, जो कि एक रुपये के हैं, पचास पैसे के और पच्चीस पैसे के, ये हमें बताया गया है। साथ ही बताया गया है इसके बाद पचास पैसे के सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्याओं की दो गुनी है। किससे दुगनी है भाई? पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या से दो गुनी है। यदि यहाँ पर मैं वन लूँ तो यहाँ पर मुझे कितने लेने पड़ेंगे? टू लेना पड़ेगा। ये चीज़ आपको समझ आई होगी। लेकिन साथ ही में मुझसे क्या बोला गया है आप देखोगे, और एक रुपये के सिक्कों की संख्या से चार गुनी है। जो एक रुपये के सिक्के हैं उनसे चार गुनी है। किसकी? फिफ्टी रुपीज़ वाले की। तो मैंने इसको एक ले लिया, तो इसको कितना लेना पड़ेगा? चार लेना पड़ेगा। इसको मैंने कितना लिया था? वन रुपीज़ लिया था, तो इसको मुझे कितना लेना पड़ेगा भाई? टू रुपीज़ लेना पड़ेगा। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब क्या करना है, हमें रेशियो सेम बनाना है, तो चार भाई दो का नीचे वाले में और चार का ऊपर वाले में करोगे तो यहाँ से तो टू आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से चार करोगे तो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, और चार का यहाँ करोगे तो ये चार आ जाएगा। अब मैं इसको फिर से क्या कर देता हूँ, काट देता हूँ दो से सारे को, तो हमें पता चला यहाँ से तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, यहाँ से कितना हो जाएगा, दो से काटा है तो चार आ जाएगा और यहाँ पर दो आ जाएगा। ये आ गई हमारी किसकी भाई, नंबर ऑफ क्या दिया गया है, नंबर ऑफ कॉइन का रेशियो आ रहा है हमारा, ये किसका आ रहा है, नंबर ऑफ कॉइन का रेशियो आ रहा है। अब मुझे इसको कन्वर्ट किसमें करना पड़ेगा, रुपीस में करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे जो दिए गए हैं 56 टोटल रुपीस दिए गए हैं, तो मुझे रुपीस की वैल्यू चाहिए, नंबर ऑफ कॉइन तो हमारे पास है। अब मैं पूछूं आपको क्या करना है, value of, value of coin निकालनी है। क्या निकालना है, वैल्यू ऑफ कॉइन निकालनी है। तो मैं पूछूं एक कॉइन है आपके पास, वो भी एक रुपए का है, तो कितने रुपए आपके जेब में है, तो आप कहोगे सर एक रुपए है। जब एक रुपए का एक ही सिक्का आपके जेब में है तो वो एक ही रुपए होगा, आप कहोगे बिल्कुल। मैं पूछूं आपसे पचास पैसे के आपके पास चार कॉइन डले हैं, मुझे पता है कि एक रुपए में दो कॉइन होते हैं, कितने, एक रुपए में पचास पैसे के दो कॉइनों की ज़रूरत होती है, तो एक रुपये बनता है दो कॉइनों से, और मेरे पास हैं कितने, चार हैं, तो आप तुरंत कहोगे सर आपके जेब में दो रुपये डले होंगे ये वाले। मैंने कहा ओके। मैं पूछूं आपसे कि यहाँ से आप बताएँ मुझे, मेरे जेब में दो कॉइन डले हैं, किसके, पच्चीस पच्चीस पैसे के, तो हुए कितने, आप कहोगे पचास पैसे हुए आपके पास, कितने हुए, पचास पैसे टोटल हुए, और मुझे इसे कन्वर्ट किस में करना है, पैसे में, तो सौ से डिवाइड करूंगा तो यहाँ से कितना आ जाएगा मेरे भाई, वन बाय टू आ जाएगा। कितना आएगा, वन बाय टू आ जाएगा। अब रेशियो पसंद नहीं है हमें, ठीक, अ, फ्रैक्शन पसंद नहीं है रेशियो के लिए, तो इसमें दो से करूंगा तो यहाँ पर टू हो जाएगा, यहाँ पर फोर हो जाएगा और यहाँ पर तो बनी रहेगा। ये हमारा क्या आ गया है, तो आप देखोगे टोटल आ चुका है किसका, वैल्यू ऑफ कॉइन की, हमारे हिसाब से इस रेशियो में आ रहे हैं, ठीक है। अब हमने देखा, लेकिन वैल्यू ऑफ कॉइन एक्चुअल कितनी दी थी हमें, तो आप कहोगे 56 दी गई थी, ठीक है। और हमारे हिसाब से कितनी, चार दो और एक सात आ गया, ठीक है। और हमसे पूछा क्या है इस क्वेश्चन में, तो 50 पैसे के सिक्कों की संख्या बताएं, तो हमारे हिसाब से कितना है, फोर रेशियो है बस, तो सात आठ छप्पन होता है, ये आठ बार गया, ठीक है, आठ चौका कितना हो जाएगा, बत्तीस होना चाहिए। चौंतीस रुपीस आया है, ये क्या आया है भाई, बत्तीस रुपीस आया, क्योंकि मैंने वैल्यू से वैल्यू डिवाइड की तो क्या आएगा, ये रुपीस आएगा। बट मुझसे क्या पूछा गया है, कॉइन पूछा गया है, तो मैं कहूँ एक रुपये में यदि दो कॉइन होते हैं तो आप मुझे बताएं बत्तीस रुपये में कितने होंगे, तो आप कहोगे सर बत्तीस इंटू दो कर दो तो कितने आएंगे, सिक्सटी फोर कॉइन आ जाएंगे, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है हमें।
आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या बताया गया। तो हमें बताया गया है एक बैग में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के संतानवे सिक्के हैं। टोटल नंबर ऑफ कॉइन तो इसमें 97 है और बात करूं यदि उनका अमाउंट आप निकालोगे तो वो निकलेगा कितना, 47.5 रुपीस निकलेगा। ये जानकारी दी गई है। साथ ही मुझे बताया गया है इस क्वेश्चन में तो बैग में एक रुपये के सिक्कों की संख्या बताएं। मुझे जो बताना है बताना है कि एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी, ये जानकारी देनी है। लेकिन यदि 25 पैसे के सिक्कों की संख्या एक रुपये के सिक्कों से 116.66% अधिक हो तो बताएं। ठीक है, सबसे पहले इसमें जो आया है मैं आपको बताना चाहूँगा one one six point six six percent आया है। इसको तो मुझे तोड़ना पड़ेगा भाई, इसको मैं दो भागों में तोड़ दूंगा। किस किस में? इसको मैं तोड़ता हूँ hundred plus sixteen point six six percent में मैंने इसको तोड़ दिया। अब शायद आपको याद आ जाए कि इसकी तो वैल्यू होती है कितनी, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, प्लस इसकी मैं बात करूँ तो वन बाय सिक्स होती है। अब मैं छः कम छः और एक यहाँ से जो निकल के आएगा वो कितना आएगा, सिक्स बाई सेवन आ जाएगा। अब मैं मान लेता हूँ कि यदि मेरे पास कितना, मैंने माना कि इस वाले को मैं ओरिजिनल मान रहा हूँ। क्या मान रहा हूँ कि ओरिजिनल जो एक रुपए के सिक्के थे वो कितने थे, मैंने मान लिए सिक्स एक्स थे। तो भाई छः का एक सौ सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स निकालोगे तो वो कितना आएगा, सात आएगा। ये इससे सात अधिक है। यही बोला गया ना कि एक रुपए की के सिक्कों से एक सौ सोलह वन एक सौ सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट पच्चीस पैसों की संख्या अधिक है। तो मुझे क्या पन करना पड़ेगा, इससे अधिक बनाना पड़ेगा, यानी इनके बीच में इस सात का डिफरेंस होना चाहिए, यानी मुझे यहाँ पर कितने लेने होंगे, थर्टीन एक्स लेने होंगे। ये चीज़ यदि आपको समझ आई है तो बस अब इस क्वेश्चन में कुछ बचे ही नहीं है। ठीक, तो मैंने देखा भाई टोटल कॉइन कितने थे, 97 थे, और हम ये क्या निकाल रहे हैं, नंबर ऑफ, ये क्या है हमारे कॉइन्स ही है। ठीक है, नंबर ऑफ कॉइन्स, यदि यहाँ पर सिक्स एक्स कॉइन थे तो यहाँ पर थर्टीन एक्स कॉइन होंगे, और टोटल कितने हैं, 97 कॉइन है आप कहोगे। भाई इन 97 कॉइन में से मैं क्या कर रहा हूँ, ये 13 कॉइन क्या कर देता हूँ, माइनस कर देता हूँ। टोटल कितने हैं, 97 है, क्योंकि देखो 6 ये और 13 ये, मुझे इनको 19 कॉइनों को क्या करना पड़ेगा, इसमें से घटाना पड़ेगा, और जो भी कॉइन आएंगे वो हमारे क्या हो जाएंगे, 50 के कॉइन हो जाएंगे। यहाँ तक आपको I hope कि कोई दिक्कत नहीं होगी।
अब हम देखते हैं कि हमें दिया क्या गया है और तो मैंने देखा नंबर ऑफ मुझे अमाउंट दिया गया है, तो ये तो मेरे पास क्या है, नंबर ऑफ कॉइन है। इसको मैं किस में कन्वर्ट करता हूँ, वैल्यू ऑफ कॉइन में यदि मैं कन्वर्ट करूँ तो मुझे एक चीज़ बताओ, ये क्या होगा, ये यहाँ से सिक्स एक्स ही रहेगा, आप कहोगे ओके। मैं कहूँ अब इसको मुझे यदि कन्वर्ट करना है तो भाई एक रुपये के सिक्के में ये कितने सिक्के होते हैं, दो होते हैं, तो ये जो हमारा आ जाएगा ninety seven nineteen x upon two हो जाएगा यहाँ से इसका रेशियो, आप कहोगे, ठीक है। और साथ ही मैं पूछूं आपसे ये कितने के, अच्छा ये कितना हो जाएगा, एक रुपये में जब कितने होते हैं, पच्चीस पैसे के सिक्के चार होते हैं, तो कुछ नहीं करना है, इस थर्टीन रुपी में जो भी होगा ये भी तो चार पार्टों में डिवाइड होगा, आप कहोगे बिल्कुल होगा। अब बस ये पूरा अमाउंट जो आना चाहिए, या मैं बात करूं वैल्यू ऑफ जो आपकी कॉइन आने चाहिए वो किसके बराबर आने चाहिए, हमारे 47.5 के बराबर आने चाहिए। तो भाई इसको हम कर लेते हैं इस तरीके से, प्लस 97 माइनस नाइनटीन एक्स, ठीक है, अपॉन टू प्लस यहाँ से कितना आ रहा है थर्टीन एक्स अपॉन फोर बराबर ये जो आना चाहिए 47.50 के बराबर आना चाहिए। यहाँ तक आपको I hope को कोई दिक्कत नहीं होगी। अब मैं क्या करता हूँ, इसको हटाने के लिए मैं चार से पूरे में मल्टीप्लाई करता हूँ, तो भाई ये तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स हो जाएगा प्लस, ठीक है, चार का यहाँ होगा यानी इससे ये कट जाएगा, दो से हो जाएगा तो नब्बे दूनी एक सौ अस्सी और सत्तानवे यानी वन नाइन्टी फोर आ जाएगा, है ना। और उन्नीस दूनी कितना हो जाएगा अड़तीस एक्स यहाँ से आ जाएगा, प्लस यहाँ पर तो कितना रहेगा थर्टीन एक्स ही रहेगा, बराबर में चार का जब यहाँ पर होगा तो इसका कितना हो जाएगा 190 आ जाएगा। यहाँ से, यहाँ से कितना आ गया हमारे पास 190 आ गया है। अब x वाली टर्मों को तो हम क्या कर देंगे भाई, यहाँ से काट देंगे। तो हमने देखा इनको दोनों को जोड़ लो भाई, तेरह यहाँ से तो हो गया सात और ये तीन सैंतीस। तो भाई ये देखो प्लस का है और ये माइनस का है, तो यहाँ से तो मेरे पास क्या बचा, माइनस का एक्स बच गया, आप देखोगे। और ये 194 इस साइड जाएगा और 100 भाई ये क्या है, प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास जो बच के आएगा भाई माइनस का 4 बच जाएगा, क्योंकि इसमें से प्लस का 190 कट जाएगा, ठीक है, और माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। यानी मुझे पता चला मेरे भाई x की वैल्यू कितनी आ रही है, फोर आ रही है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है, x की वैल्यू इसमें हम पुट कर देंगे। तो x की वैल्यू में हमसे पूछा क्वेश्चन में क्या है, पहले हम ये देखते हैं किसकी पूछी गई है। तो हमसे किससे गया है, ये पूछा गया है एक रुपये की। तो हम क्या करेंगे, कितने थे, सिक्स थे, और भाई x की कितनी वैल्यू चार है, तो छः चौका कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, जो कि हमारे ऑप्शन में हमें दिया गया है, किसमें, ए ऑप्शन में दिया गया है भाई।
आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे क्या बोला गया है, हमें क्या दिया गया है। तो हमें बताया गया है इस क्वेश्चन में ए बी सी के पास कुछ सिक्के हैं, हमें नहीं बताया गया कि कितने सिक्के हैं, बट कुछ सिक्के हैं इनके पास। बताया गया है ए के सिक्कों का सात गुना, किसका, सेवन टाइम्स ऑफ ए के, सेवन टाइम्स ऑफ ए के आ, क्या बोला गया है, ए के सिक्कों का सात गुना बी के सिक्कों के पाँच गुना के बराबर है। जब मैं फाइव टाइम्स किसका करूंगा, बी का करूंगा, तो ये दोनों सिक्के आ जाएंगे। ये पहली कंडीशन दी गई है, ओके। फिर मुझे बताया गया है जबकि बी के सिक्कों का छः गुना, ठीक है, बी के सिक्कों का छः गुना बराबर दिया गया है सी के ग्यारह गुना के बराबर। सॉरी मैंने क्या था, सी था, ठीक है, यहाँ पर क्या था, अलेवन टाइम्स ऑफ सी दिया गया है, ठीक, हाँ चलो ये दिया गया है। अब इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले ए बी सी की हम संख्या निकालते हैं। तो हमें पता है ए की यहाँ से ये हो जाएगी, बी की यहाँ से ये हो जाएगी, बी की यहाँ से ये हो जाएगी और सी की यहाँ से ये हो जाएगी। हमें मिल गया किसका, ए रेशियो बी मिल गया है यहाँ से और बी रेशियो सी मिल गया है, जो कि मुझे दिया गया है। ए की बात करूँ तो कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है। बी की बात करूँ तो कितना आ रहा है, सेवन आ रहा है। यहाँ से बी का कितना आ रहा है, इलेवन आ रहा है। और मैं बात करूँ यहाँ से सी का कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है। अब आप जानते हैं कि हम उल्टा एन बना लेंगे, यदि आपने हमारे फर्स्ट लेक्चर से देखा है तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ग्यारह पाँच पचपन आ जाएगा ए का, ठीक है। और मैं बात करूँ बी की तो ग्यारह सात सतहत्तर यहाँ से ये आ जाएगा, ठीक है। और मैं बात करूँ सी की तो सात छः बयालीस हमारा ये आ जाएगा, ठीक है। अब ये तो हमारा रेशियो आ चुका है, लेकिन क्या ये 55 और ये सब होगा क्या, आप कहोगे नहीं होगा, ठीक है। इसको थोड़ा अच्छे से लिखते हैं। और सी का रेशियो दिया गया है, ये कितना आ रहा है, 55 आ रहा है, ये 77 आ रहा है और ये कितना आ रहा है, 42 आ रहा है। लेकिन इसको रेशियो में हम क्या लिख देंगे, x के साथ लिखेंगे। X के साथ क्यों लिख रहे हैं ये अभी देखते हैं। अब मुझे बताओ क्वेश्चन में हमसे पूछा क्या गया है, और इसको आगे पढ़ोगे तो ए बी सी के पास कम से कम कुल कितने सिक्के होने चाहिए। ये हमने कहा नंबर ऑफ कॉइन है हमारा, क्या है, नंबर ऑफ कॉइन्स आ रहे हैं ये, ठीक है। अब मैं बोलूँ मिनिमम कब आएगा, नंबर ऑफ कॉइन में यदि आपसे पूछना चाहूँ मिनिमम कब आएगा, आप कहोगे जब हम मिनिमम वैल्यू पुट करेंगे। भाई किसी के दिमाग में यदि x की वैल्यू जीरो रख दोगे तो भाई जीरो जीरो हो जाएगा, फिर तो गलत हो जाएगा आंसर। पहली कंडीशन होगी कि x की वैल्यू यदि मैं वन पुट करता हूँ तो यहाँ पर पचपन सिक्के आ रहे होंगे, यहाँ पर सतहत्तर सिक्के आ रहे होंगे और यहाँ पर बयालीस आएगा। और आप, आप खुद सोच के देखिए, यदि मैं x की वैल्यू वन के अलावा कुछ और पुट करता हूँ तो ज़्यादा ही आएगा, कम तो आएंगे नहीं, ठीक है। और हमसे क्या पूछा गया इस क्वेश्चन में, मिनिमम कम से कम पूछा गया है, तो x की वैल्यू मैं यहाँ पर क्या पुट करता हूँ, वन पुट करता हूँ। और जब वन पुट करूँगा तो आप देखोगे सात दूनी चौदह की, तो यहाँ से चार आ जाएगी, यानी यहाँ पर पाँच तो पाँच दूनी दस और सात सत्रह आ जाएगा। यानी मुझे पता चला कि मिनिमम जो कॉइन हमारे आ रहे होंगे कितने आएंगे, 174 आ रहे होंगे, जो कि हमें ऑप्शन बी में दिया गया है। किस में दिया गया है, बी में दिया गया है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बताया गया है। तो हमें बताया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में कि राखी के पास 10 पैसे, 20 पैसे और एक रुपये के कुल मिलाकर 16 रुपीज़ है। कितने कितने के हैं मैं बात करूं, टोटल पैसा पहले लिख लेते हैं हम कि टोटल उसके पास जो अमाउंट है कितना है भाई। टोटल अमाउंट की मैं बात करूं तो मुझे दिया गया है, कितना दिया गया है, सिक्सटी रुपीज़। कितना, सिक्सटीन रुपीज़ दिया गया है, जिसमें से किस किस के है, एक रुपये का सिक्का है और बीस पैसे है, ठीक है, बीस पैसे का भी है, ट्वेंटी पैसे का है और टेन पैसे का। ये पैसे हमें दिए गए हैं कि इतने इतने के सिक्के उसके पास दिए गए हैं। साथ ही बताया गया है, ठीक है, दस पैसे तथा बीस पैसे के सिक्कों का अनुपात सिक्स और वन है। दस का तो कितना है, सिक्स है, ठीक है। और मैं बात करूं किसका, ट्वेंटी का कितना दिया गया है, वन दिया गया है, ये मुझे दिया गया है। इससे अच्छा मैं इसको क्या लिख लेता हूं और अच्छा लगे जिसमें इसको तो मैं x लिख देता हूं और इसको मैं सिक्स एक्स लिख देता हूं, इस रेशियो में दिया गया है। और हमसे जानना जो चाह रहे हैं इस क्वेश्चन में, तो आप देखोगे मुझसे एक रुपये का जानना चाहता कि एक के कितने, तो इसे मैं अभी थोड़ी देर को क्या मान लेता हूँ मेरे भाई, बाय मान लेता हूँ। ये तो दिया हुआ था। अब हम क्या करते हैं, हम इसको रुपीस में कन्वर्ट करते हैं, या फिर हम क्या निकालते हैं, वैल्यू ऑफ, हम निकाल रहे हैं यहाँ से वैल्यू ऑफ कॉइन निकाल लेते हैं। क्या निकाल रहे हैं भाई लोग, वैल्यू ऑफ हम कॉइन निकाल रहे हैं, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ कॉइन जब आप निकालोगे तो कैसे निकालेंगे, हमें बस कुछ नहीं करना है। मैं आपसे पूछूं कि एक रुपये में कितने सिक्के होंगे, तो आप कहोगे ये मुझे दिया क्या गया था, तो ये मुझे दिया गया था नंबर ऑफ कॉइन दिए गए थे। ये क्या दिए गए थे, नंबर ऑफ कॉइन का रेशियो था ये ना, मिनिमम नंबर ऑफ कॉइन। हाँ, तो ये हमारे पास क्या था, नंबर ऑफ हमारा कॉइन का रेशियो था, ठीक है। अब मैं जो कन्वर्ट कर रहा हूँ इसको वैल्यू ऑफ कॉइन में कर रहा हूँ, तो मैं पूछूं एक रुपये के कितना होगा, तो आप कहोगे कुछ नहीं सर, बाई ही रहा होगा। मैंने कहा ओके। मैं पूछूं आपसे, यहाँ पर आप मुझे बताएं कि 20 पैसे के एक रुपये में कितने सिक्के होंगे, तो आप कहोगे पाँच हो जाएंगे, ठीक है। तो हमें समझ आया, यानी एक्स अपॉन फाइव आएगा यहाँ से, आप कहोगे ठीक है। मैं पूछूं एक रुपये में दस पैसे के कितने सिक्के होंगे, तो आप कहोगे दस सिक्के होंगे। टेन इंटू टेन करोगे तभी तो हंड्रेड पैसा आएगा, आप कहोगे बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से मुझे समझ आया एक्स अपॉन कितना आना चाहिए, टेन आना चाहिए। यहाँ पर मैं इसको काट देता हूँ तो ये थ्री एक्स अपॉन कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब ये क्या आ गया, number of coins, sorry value of coin हमारी आ गई है और यहाँ पर टोटल अमाउंट मुझे सिक्सटीन दिया गया है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसको जोड़ लेता हूँ। तो मैंने देखा three x upon five plus कितना आना चाहिए, एक्स अपॉन फाइव प्लस क्या है, वाई दिया गया, इसी के बराबर मुझे सिक्सटीन दिया गया, आप कहोगे बिल्कुल ठीक है। अब मैं इसका सम कर देता हूं तो यहां से मेरे पास जो आ जाएगा four x upon five plus y बराबर कितना आ रहा है भाई, यहाँ से सिक्सटीन आ रहा है। ठीक है, तो अब इसमें और हम क्या कर सकते हैं, अब इसमें हमें कुछ नहीं करना है क्योंकि देखो हमसे जो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, तो आप देखोगे हमसे इसमें पूछा गया है कि एक के सिक्कों की न्यूनतम संख्या बताएं। मुझे एक रुपये की बतानी है, अब इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो एक रुपये की हमने कितनी मानी है, तो आप देखोगे वाई मानी है। ठीक है, तो इस वाई को तो यहाँ ले गए, इसको मैं उस साइड लेके जाता हूँ तो क्या हो जाएगा, sixteen minus four x upon कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। अब मैं आपसे पूछूं, बाई की मिनिमम वैल्यू पूछी गई है, क्या पूछी गई है, मिनिमम वैल्यू पूछी गई है, न्यूनतम वैल्यू पूछी गई है, कब आएगी। मैं जब x इसमें y की वैल्यू क्या रख दूं, यदि मैं यहाँ पर मान लो फाइव रखता हूँ, कितना रखता हूँ, फाइव रखता हूँ इसकी जगह पर, तो आप देखोगे यहाँ पर फाइव हो जाएगा, पाँच से पाँच कट जाएगा हमारा, यहाँ से कितने कॉइन आ जाएंगे, आप देखोगे ट्वेल्व कॉइन आ जाएंगे। ठीक है, जब मैं यहाँ पर कितना, यदि टेन पुट करता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, sixteen minus four into ten आएगा, और यहाँ पर क्या है, ये फाइव है, तो ये इसको कितने बार काटेगा, दो बार काटेगा, चार दूनी आठ, यानी यहाँ से हमारा आंसर कितना आ रहा होगा, आठ आएगा। जब मैं यहाँ पर तीन रखूँगा तो तीन तो बारह कट जाएगा, तो यहाँ से चार आ जाएगा। फिर इसके बाद किसी के दिमाग में आ सकता है कि जी ट्वेंटी भी रखो, लेकिन भाई जैसे ही मैं यहाँ पर ट्वेंटी रखूँगा, ये मान लो ट्वेंटी है, तो ये कितने बार, चार बार जाएगा, चार चौका सोलह, यानी हमारे कितने हो जाएंगे कॉइन, जीरो हो जाएंगे, ये तो हो नहीं सकता है। तो हमें समझ आया जो मिनिमम कॉइन आएंगे हमारे वो किस में आएंगे, तो x की वैल्यू मुझे कितनी रखनी होगी यहाँ पर, तो आप देखोगे x की वैल्यू में जब कितना रखूँ, फिफ्टीन रखूँ, कितना रखता हूँ, फिफ्टीन रखता हूँ, तब आ जाएगा। x की वैल्यू मैंने यहाँ पर कितनी रखी मेरे भाई, फिफ्टीन रखी, तो पाँच से ये कितने बार गया, तीन बार, तीन चौका बारह, यानी यहाँ पर सोलह माइनस ट्वेल्व करोगे, यानी y की वैल्यू कितनी, फोर आएगी तब, यानी मिनिमम जो कॉइन आएंगे हमारे चार आएंगे एक रुपये के, जो कि हमारे ऑप्शन ए में हमें दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बताया गया है अमन भाई बैंक से एक छः सौ रुपये का बैंक, बैंक से भुंजा भनाते हैं, ठीक है, बैंक को कैश करा रहा है, चेक को कैश करा रहा है, ठीक है। इसमें बताया गया है बैंक उसे धन के भुगतान में केवल दस रुप दस रुपये वाले तथा पाँच रुपये वाले नोट जिनकी कुल मिलाकर संख्या कितनी बताई गई है, सेवेंटी टू बताई गई है। मैं बात करूं नंबर ऑफ ठीक है, क्या दिया गया है भाई, नोट दिए गए होंगे, ठीक है। तो मैं बात करूं कॉइन्स लिख देते हैं इसको, कोई बात नहीं, ठीक है। कॉइन्स जो हमें दिए गए हैं दस और पाँच रुपए के सिक्के यदि दिए गए होंगे तो कितने दिए गए हैं, सेवेंटी टू कॉइन दिए गए हैं। ये हमें जानकारी दी गई है, देता है तो दस रुपये के नोटों की संख्या व पाँच रुपये के नोटों की संख्या का अनुपात मुझे बताना है, ठीक है। अब मैं पूछूं आपसे कि आपको पता है क्या कि दस के जो है, किसके, मैं पूछूं टेन रुपीज़ के कितने, टेन रुपीज़ के जो सिक्के दिए गए हैं कितने दिए गए हैं। मैं पहले बेसिक से बता रहा हूँ इस क्वेश्चन को, ठीक है। हम किससे देख रहे हैं, बेसिक से, और फिर शॉर्ट में कैसे करना है उस पर भी बात कर लेंगे। हमें नहीं पता था, हमने मान लिया एक्स रहे होंगे, कितने रहे होंगे, एक्स सिक्के रहे होंगे। तो मैं पूछूं आपसे कि अब पाँच रुपए के सिक्के कितने हो जाएंगे? आप कहोगे सर टोटल कॉइन हमारे कितने थे, सेवेंटी टू थे, जिसमें से आपने एक्स मान लिए, तो एक काम करो सर भाई बहत्तर में से एक्स माइनस हो जाएगा, जो भी आएगा वो पाँच रुपये का हो जाएगा। मैंने कहा ओके। अब बस इसी चीज़ को मैं सॉल्व करता हूँ। तो मैंने क्या किया, एक्स प्लस, ठीक है, क्या कर दिया मैंने यहाँ से सेवेंटी टू माइनस एक्स अपॉन हमारा कितना आना चाहिए, अच्छा टोटल पैसा कितना दिया गया है तो देख लेते हैं। तो आप देखोगे यहाँ से मुझे दिया गया था छः सौ रुपये दिया गया था, कितना दिया गया था, छः सौ रुपये दिया गया था। अच्छा ये टेन रुपीज़ का एक नोट है, ठीक है, और यहाँ पर ये कितने रुपीज़ का है, पाँच रुपये का है। यहाँ से करोगे तो टेन एक्स प्लस इसको करोगे तो पाँच दूनी दस का शून्य और एक आ गई पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस और एक छत्तीस, तीन सौ साठ, यहाँ पर फाइव एक्स बराबर हमारा कितना आ जाएगा, सिक्स हंड्रेड आ जाएगा भाई, ठीक है। इसमें से इसको काटोगे तो कितना बचा, फाइव एक्स मेरे पास बचा है केवल, और इसको ले जाके वहाँ माइनस करोगे प्लस का है तो यहाँ से बचा कितना, दो सौ चालीस। इसको इससे काटोगे तो आ, कितने बार ये भाई, ये पाँच चौका बीस और पाँच अट्ठे चालीस, यानी मुझे पता चला कि टोटल जो कितने थे बहत्तर थे, यानी ये कितने दस रुपये वाले की बात करूं तो अड़तालीस नोट थे, ठीक है, और बहत्तर टोटल थे, अड़तालीस माइनस करोगे तो कितने आएंगे, चौबीस आ जाएंगे पाँच रुपये वाले। तो भाई इनका रेशियो बनाओगे तो टू रेशियो वन हमारा आ जाएगा। इस क्वेश्चन को और हम किससे कर सकते हैं, मिक्सचर एलिगेशन से कर सकते हैं। यदि आपने कहीं पर मिक्सचर एलिगेशन पढ़ा है थोड़ा बहुत तो मैं उससे बता देता हूं आपको। मुझे क्या पता है यहाँ पर या तो दस रुपये वाले सिक्के होंगे या पाँच रुपये वाले सिक्के होंगे, दो ही प्रकार के सिक्के मुझे दिए गए हैं। और टोटल मैं कॉइन की बात करूं तो कितने हैं यहाँ पर, बहत्तर कॉइन है, ठीक है। अब मैं आपसे बोलूं कि सारे के सारे बहत्तर जो कॉइन है यदि दस ही रुपए के सिक्के होते, किसके दस रुपए के सिक्के होते तो टोटल पैसा कितना आता? आप कहोगे एक काम करो सर, इससे इसका मल्टीप्लाई करो तो कितने सात सौ बीस रुपये बनते कि नहीं बनते? आप बोलोगे बिल्कुल बनते। मैं पूछूं आपसे <clears throat> यदि जो टू कॉइन हैं, ये सारे के सारे पाँच रुपए के कॉइन होते तो कितना पैसा बनता? तो आप कहोगे पाँच दूनी दस होता, यानी ज़ीरो एक सात पना पैंतीस, यानी तीन सौ साठ रुपए होने चाहिए थे। मैंने कहा जब सारे के सारे दस के सिक्के होते तो सात सौ बीस रुपये बनने थे, यदि पाँच रुपए के होते तो तीन सौ साठ होने चाहिए थे, लेकिन पैसा है कितना? तो आप कहोगे हमें दिया गया है सिक्स हंड्रेड। कितना दिया गया मेरे भाई? सिक्स हंड्रेड दिया गया है। तो बस इसको क्या कर देंगे, इन दोनों के बीच का डिफरेंस यहाँ आता है और इन दोनों के बीच का डिफरेंस यहाँ आता है। तो मैंने देखा 720 में से आप 100 माइनस करोगे तो यहाँ पर आपका 120 आएगा, आप कहोगे ठीक है। और 600 माइनस आप जो करोगे कितना, 360, तो यहाँ से 240 यहाँ से आ जाएगा। जब इसको इससे काटोगे तो हमारा जो रेशियो निकल के आएगा आप देखोगे टू रेशियो वन आ रहा होगा, जो कि टू रेशियो वन हमें दिया गया है, इसमें ऑप्शन बी में दिया गया है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है। तो मुझे बताया गया है दो थैले हैं ए और बी। कौन कौन से हैं भाई? एक हम मान लेते हैं ए थैला ये है, ठीक है, बैग, और दूसरी मैं बात करूं ये कौन सा है, बी बैग दिया गया। मुझे दो प्रकार के बैग दिए गए हैं भाई, ए और बी प्रकार के दो बैग दिए गए हैं, जिसमें बताया गया है दो रुपये, ये हमने बना लिया एक बैग हमारा, दूसरा बैग हमने ये बना लिया। इस वाले में हमने मान लिया दो रुपये के सिक्के डले हुए हैं, इसमें माना मैंने पाँच रुपये के सिक्के डले हुए हैं, ठीक है। और थ्री रेशियो टू में है, यदि तीन सिक्के इसमें है तो दो सिक्के इसमें होना चाहिए, इनका रेशियो मुझे ये दिया गया है। जब थैले ए से पाँच सिक्के थैले बी में डाल दिए जाए, यहाँ से आपने क्या किया भाई, पाँच सिक्के निकाले और इसमें डाल दिया, कितने, पाँच यहाँ से आपने क्या किए, निकाले, और यहाँ पर क्या कर रहे हो आप, ऐड कर रहे हो, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या कर दिया मेरे भाई, ऐड कर दिया, ये जानकारी हमें दी गई है, ठीक है। यहाँ से तो हमने क्या किए, पाँच निकाले और यहाँ पर पाँच डाल दिए, जिसके कारण बताया गया है डाल दिए जाते हैं तो दोनों थैलों के सिक्कों की संख्या बराबर हो जाती है। जो संख्या आ रही थी वो दोनों के दोनों क्या होना चाहिए, बराबर आना चाहिए, ठीक है। जब आप ये प्रोसेस करोगे तब हमसे बताया गया। तो बताओ अब बैग बी में सिक्कों का कुल मूल्य बताएँ कि अब हमारा जो ये बैग है इस वाले में नंबर ऑफ क्या, नंबर ऑफ कॉइन्स कितने हैं हमसे ये पूछ रहा है, ठीक है, बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब मुझे क्या करना है, पहले मैं पूछूँ भाई कितने सिक्के थे, आप कहोगे सर थ्री एक्स रहे होंगे, ठीक है, रेशियो दिया गया था, हमने मान लिया कितने रहे होंगे, थ्री एक्स रहे होंगे। जैसे ही मैंने इसमें से पाँच सिक्के निकाले और उनको किस वाले में डाला, इस वाले में डाल दिया टू एक्स वाले में, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाँच सिक्के आपने यहाँ से निकाले हैं और यहाँ पर डाले हैं तो भाई यहाँ से एडिशन होगा, आप कहोगे ठीक है। मैं यहाँ से क्या करता हूँ, x की वैल्यू निकालता हूँ, तो इस टू को इस साइड लाता हूँ, इस फाइव को इस साइड लेके जाऊँगा, तो आप देखोगे three x minus two x होगा, तो यहाँ से बचा कितना होगा x, और ये प्लस हो जाएगा, तो यहाँ से बचा कितना टेन। ये चीज़ समझ आई आपको, आप कहोगे ठीक है। मैंने देखा x की वैल्यू यदि 10 है तो मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई करता हूँ, तो स्टार्टिंग में इसमें कितने 20 कॉइन रहे होंगे, आप बोलोगे ठीक है सर, और मैंने पाँच निकाल के यहाँ पर डाल दिए हैं <clears throat> तो 20 कॉइन तो मेरे पहले के होंगे, ठीक है, इस चीज़ को समझना है, प्लस पाँच कॉइन मैंने और डाले हैं वो वाले हो जाएंगे। अब इस चीज़ को समझना थोड़ा ध्यान से, क्योंकि जब मैं क्लासरूम में पढ़ाता हूँ तो आंसर बच्चों का गलत आ जाता है। तो मैं पूछूं टोटल कॉइन कितने हो गए, आप कहोगे 25, और एक कितने का है, आप कहोगे पाँच का है, तो 25 पंचे कितना होता है 125, तो ये गलत हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपने जो ये पाँच कॉइन डाले हैं भाई ये दो दो रुपए के हैं, कितने के हैं, दो दो रुपए के हैं, तो ये 20 कॉइन तो कितने के थे, आप कहोगे पाँच के थे 20 कॉइन, ठीक है, तो यहाँ से तो सौ रुपये आएगा, ओके। और मैं कहूँ ये पाँच कॉइन कितने के हैं, तो आप कहोगे दो रुपये का एक कॉइन है और पाँच है तो पाँच दूनी दस रुपये ये आएंगे, तो यहाँ से कितना आंसर आएगा, एक सौ दस कॉइन आ जाएंगे। आइए देखते हैं, अब हम थोड़ा बात करते हैं किस पर, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या समानुपाती पे। आपने इसे कई बार सुना होगा, यदि आपके साइंस में ये टर्मिनोलॉजी बहुत ज़्यादा यूज होती है, ठीक है, बट ये चीज़ें आपने सुनी होगी, हो सकता है आपको इसका रियल मीनिंग पता भी हो ना भी हो, बट मैं अपने तरफ से एक कोशिश करता हूँ आपको समझाने की कि कहीं पर यदि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोला जाता है किसी भी क्वेश्चन में तो उसका एक्चुअल मीनिंग क्या निकल के आता है, हम उस बात पर थोड़ी सी बात करते हैं। तो दो मिनट इस पर हम बात कर लेते हैं। तो आपने कई बार ऐसा लिखा होगा, मैं यदि लिखना चाहूँ ए, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मैंने लिख दिया यहाँ पर ये बी, ठीक है, ऐसा आपने लिखा होगा, ठीक है, और आपके टीचर ने आपको बताया होगा कि बेटा जब भी हम इस साइन को हटाते हैं तो इसकी जगह एक के कांस्टेंट आ जाता है और इसको हम क्या लिख देते हैं, के बी लिख देते हैं। इस तरीके का आपने कुछ अपने स्कूल में यदि पढ़ा होगा, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसके आगे आपको चीज़ें बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं इसको इस तरीके से भी तो लिख सकता हूँ, इसको मैं नीचे लेके आऊँ तो ए अपॉन बी बराबर क्या हो गया, के हो गया। ये हमारी क्या हो गई है, स्टैंडर्ड वैल्यू हो गई है, ठीक है। कभी भी हमसे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या समानुपाती बोला जाता है तो हम A upon B equal to K लिख के बैठ जाएंगे वहां पर, इस चीज़ को याद रखना है हमें, ठीक है। अब इसमें क्या होता है ये सुने, ठीक है। मैं लिख रहा हूं ए बढ़ेगा, क्या ए बढ़ेगा तो मैंने लिखा बी भी बढ़ेगा, क्या लिखा मैंने, ए बढ़ेगा तो बी भी बढ़ेगा। यदि ए घटेगा, क्या है, ए घटेगा तो ये घटेगा तो मैं क्या बोल रहा हूँ, बी भी घटेगा, ठीक है। ये क्या मैंने लिख दिया, ये आपको यदि समझ नहीं आया तो दो मिनट का टाइम दें, मैं इसको समझाता हूँ। मान लो मैंने ए की वैल्यू यहाँ पर कितनी पुट की, चार पुट की, ठीक है, और मैं कहता हूँ बी की वैल्यू मैंने यहाँ पर दो पुट की, तो भाई अब इसमें पुट करता हूँ तो फोर बाई यहाँ पर टू आ जाएगा। आप कहोगे बिल्कुल, मैं बोलूँ भाई इसका आंसर कितना निकल के आएगा, आप कहोगे सर दो आएगा। कितना आएगा, टू आएगा। ये चीज़ समझ आई। तो मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ मेरे भाई, ये क्या था, के था, कांस्टेंट था, स्थिर था, इसको चेंज नहीं करना है। क्या नहीं करना है, स्थिर नहीं करना है। इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, कांस्टेंट बोलते हैं कि ये चेंज नहीं होगा, स्थिर रहेगा, ठीक है। तो अब मैंने देखा मुझे आंसर तो अब क्या चाहिए है, दो ही चाहिए, मैं इसको चेंज नहीं कर सकता। आप कहोगे बिल्कुल, बट मैंने ए की वैल्यू क्या कर दी भाई, ये कितना था, चार था, तो चार से मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, बारह कर दिया। कितना कर दिया, ट्वेल्व कर दिया है। तो अब मुझे बताओ बी की वैल्यू मुझे घटानी पड़ेगी या बढ़ानी पड़ेगी। आपने देखा इसकी ए की वैल्यू आपने बढ़ा दी है, तो मुझे यदि आंसर कितना चाहिए है, आंसर मुझे टू ही चाहिए है, तो ये कंपलसरी हो जाएगा कि आप कहोगे सर बी को पहले आपने टू रखा था, यदि अब टू रखते हैं या टू से कम करते हैं तो दो आंसर हमारा नहीं आएगा। यानी मुझे समझ आया बी की वैल्यू भी मुझे क्या करनी होगी, बढ़ानी होगी। जब मैं यहाँ पर टू की जगह सिक्स करूँगा तभी जाके मेरा टू आंसर आएगा। यानी देखो जब मैंने ए की वैल्यू बढ़ाई तो कंपलसरी हो गया कि मुझे बी की भी वैल्यू बढ़ानी पड़ी। यदि थोड़ा कम समझ आया है तो एक एग्जाम्पल के साथ मैं और इस चीज़ को क्या करता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ। चलो देखते हैं। मान लो मैं बोलता हूँ ए की वैल्यू मेरे पास जो है कितनी है, मान लेते हैं इसमें टेन है। कितनी है, टेन है, और बी की मैंने मानी यहाँ पर कितनी है तो पाँच मान लेते हैं, ठीक है। मैंने देखा इसको सॉल्व करना है, आप कहोगे टेन अपॉइंट, चलो इसको मैं ट्वेंटी फाइव मान देता हूँ। कितना मानता हूँ, ट्वेंटी फाइव थी, ठीक है। और मेरे इसको क्या किया, ट्वेंटी फाइव थी यहाँ पर, और इसको मैंने पाँच से डिवाइड करूँगा भाई तो कितना आएगा, आप कहोगे पाँच आ रहा होगा। अब ये तो कांस्टेंट हो गया आंसर कि मुझे अभी भी क्या चाहिए है, पाँच ही चाहिए है। बट मैंने क्या किया, पच्चीस से बढ़ा के इसको मैंने कर दिया कितना, चालीस कर दिया। ए की वैल्यू जो मैंने पुट की भाई चालीस कर दी। तो अब मुझे बताओ पाँच आंसर कब मिलेगा, तो आपके दिमाग में आएगा तुरंत सर यदि आपको पाँच आंसर चाहिए है और ऊपर फोर्टी है तो बी की वैल्यू भी हमें बढ़ानी पड़ेगी, बढ़ाकर कितना करना पड़ेगा, आठ करना पड़ेगा। तो हमें समझ आया जब मैंने ए की वैल्यू बढ़ाई तो क्योंकि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल थे या समानुपाती थे, जब मैंने ए की वैल्यू बढ़ाई तो कंपलसरी हो गया कि मुझे बी की भी वैल्यू बढ़ानी पड़ी। ये होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अब हम आते हैं किस पर, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल पर हम बात करते हैं।
आइए देखते हैं, अब हम बात करते हैं व्युत्क्रमानुपाती या व्युत्क्रमानुपाती या मैं बात करूं इन्वर्सली प्रोपोर्शनल पर, ठीक है, या इसको अनुक्रमानुपाती भी बोल देते हैं। तो व्युत्क्रमानुपाती और अनुक्रमानुपाती जो होता है दोनों ही सेम चीज़ें होती हैं, इसमें परेशान नहीं होना है, ठीक है। अब इसको जो आपने जब पढ़ा होगा तो देखा होगा ए इन्वर्सली प्रोपोर्शनल बताया जाता है, सी होता है, इस तरीके का आपको आपके टीचर ने बताया होगा। फिर उन्होंने बोला होगा कि बेटा इस साइन को हटा के हम क्या कर देते हैं, एक के कांस्टेंट लेते हैं और अपॉन में सी आ जाता है। तो मैं क्या करता हूँ, इस सी को यहाँ लेके आता हूँ और बराबर के कर देता हूँ। तो ये हमारी क्या हो गई भाई, स्टैंडर्ड फॉर्म आ गई, ठीक है। कभी भी हमें क्वेश्चन में बोला जाएगा व्युत्क्रमानुपाती या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, तो हमें ये स्टैंडर्ड फॉर्म रखनी होगी, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, अब इसका यूज क्या है या कैसे ये काम करता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है, अब मैं आपको उस चीज़ को समझाता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो हम इस पर ज़रा बात करते हैं। मैं बोलूँ यदि मैंने ए की वैल्यू यहाँ पर कितनी रख दी, फाइव रख दी, ठीक है, और मैं बोलता हूँ सी की वैल्यू मैंने यहाँ पर कितनी रख दी, फोर रख दी, तो आंसर कितना आएगा, आप कहोगे सर फाइव इंटू फोर मैंने किया तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा। ये चीज़ आपको समझ आई। लेकिन मेरा मूड चेंज हुआ, मैंने कहा ए की वैल्यू मैं क्या करता हूँ ना, पहले फाइव रखी थी ना, अब मैं क्या करता हूँ फोर कर देता हूँ, ठीक है। और ये तो क्या है हमारा कांस्टेंट है, ठीक है, यदि ये कांस्टेंट है तो आंसर तो यही आना चाहिए। तो आप कहोगे ठीक है सर, पहले आपने पाँच लिया था, इसकी जगह हमने चार ले लिया, आप कहोगे ओके, और आंसर मुझे अभी क्या चाहिए है, ट्वेंटी ही चाहिए है, तो मुझे बताओ भाई इस सी की वैल्यू मुझे बढ़ानी पड़ेगी या घटानी पड़ेगी? तो आप कहोगे इसकी वैल्यू आपको घटानी पड़ेगी, यानी बी मेरा जो कितना था बढ़ानी पड़ेगी, पहले चार था तो इसकी जगह कितना करना पड़ेगा, पाँच करना पड़ेगा। तो हमने क्या देखा, तब हमारा बीस आंसर आएगा। जब मैंने ए की वैल्यू को क्या किया, घटाया, तब मुझे बी की वैल्यू को क्या करना पड़ा, बढ़ाना पड़ा। मैंने जैसे ही ए की वैल्यू घटाई तो बी की वैल्यू बढ़ गई। पहली बात, मैं यदि बी की वैल्यू को घटाता हूं तो ऑटोमेटिकली ए की वैल्यू क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का ये लॉजिक होता है। दोनों ही एक दूसरे के क्या होते हैं, विपरीत होते हैं। यदि ए बढ़ेगा तो बी घटेगा, बी घटेगा तो ए बढ़ेगा। पहली चीज, थोड़ा दिक्कत है, मैं एक बार और इसको समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक है। तो मैं बोलता हूं ए की वैल्यू मैंने यहां पर कितनी रखी, सिक्स रखी, बी की वैल्यू मैं कितनी रख रहा हूं, फाइव रख रहा हूं। तो भाई सिक्स इंटू आप फाइव करोगे तो कितना आएगा, थर्टी आएगा। अब मुझे आंसर तो कांस्टेंट चाहिए है, यानी थर्टी ही होना चाहिए, लेकिन मैंने ए की वैल्यू क्या कर दी, यहाँ से घटा दी भाई। तो जो सिक्स था मैंने यहाँ पर फाइव कर दिया। तो अब बताओ भाई लोग, मुझे बी की कंपलसरी हो जाता है कि नहीं, बढ़ाना पड़ेगी बी की वैल्यू? आप कहोगे बिल्कुल बढ़ाना पड़ेगी। तो ये फाइव इंटू जब मैं सिक्स करूँगा तभी तो मेरा थर्टी आएगा। यानी इससे बस ये बताना चाहता था, एक की वैल्यू आप बढ़ाओगे तो दूसरे की आपको घटानी पड़ेगी, दूसरे की घटाओगे तो पहले की बढ़ा, बढ़ानी पड़ेगी। बाकी इस पर को मैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल को टाइम एंड वर्क में आपको विस्तृत तरीके से बताऊंगा, और जिसको यदि आपको ये चीज़ समझ आ जाती है तो आपके क्वेश्चन चुटकियों में सॉल्व हो जाते हैं। ठीक है, तो अभी मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट टाइप पर, देखते हैं क्या दिया गया है। है साथ ही मुझे कुछ मान दिए गए हैं। कैपिटल ए की बात करूं तो इसका कितना दिया गया है, ट्वेल्व दिया गया है। कैपिटल बी की बात करूं तो इसका मुझे कितना दिया गया है, तो आप देखोगे सिक्स दिया गया है। ठीक है, और मैं बात करूं सी की तो सी का कितना दिया गया है, टू दिया गया है। ये चीज़ आया समझ में। और कैपिटल ए बराबर हमें निकालना है, और सॉरी स्मॉल ए बराबर हमें निकालना है। स्मॉल बी की मैं बात करूं तो कितना दिया गया है, इसकी ट्वेल्व दिया गया है। ठीक है, और सी की मैं बात करूं तो कितना दिया गया है, थ्री दिया गया है। इसे हमें सॉल्व करना है। ठीक है, तो हम देखते हैं ए सी अपॉन बी दिया गया है, बराबर में मैं रखूंगा ए बी अपॉन सी रख दिया। ठीक है, अब जो जिसकी वैल्यू बस पुट करते जाओ, आंसर खुद ब खुद आ जाएगा भाई। यहाँ से मैंने देखा ट्वेल्व आ रहा है और यहाँ पर कितनी है, टू है, और आ, क्या दिया गया था भाई मुझे, बी, हाँ बी की कितनी दी गई है, सिक्स दी गई। इसको इससे काट दोगे तो कितने बार जाएगा, छः दूनी बारह, यानी यहाँ से तो फोर ही बचा। ठीक है, और ए बी की रखोगे, ए हमें निकालना है, इंटू बी की कितनी है, ट्वेल्व है। ठीक है, और सी बराबर कितना है, तीन है। तीन से तीन इसको काटोगे तो ये कितने बार चला जाएगा, चार बार चला जाएगा। ठीक है, एक मिनट, मैंने कहीं पर गलती तो नहीं कर दी है। बी की वैल्यू ट्वेल्व है ना, हाँ ये गलती कर दी, ये सी आना था, यहाँ पर सी आएगा, यहाँ पर बी आएगा और तीन यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, और बी की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी, ट्वेल्व आ जाएगी। इसको इसको काटोगे चार बार तो ए बराबर जो हमारा आएगा सिक्सटीन आ जाएगा। ये देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है। तो आप देखोगे एक इंजन बिना किसी डिब्बे के बीस twenty upon three metre per second की गति से चलता है। यदि मैं इसमें कुछ ना लगाऊं, ठीक है, इंजन बस होता है, यानी ये इनिशियल मुझे स्पीड दी है इस इंजन की, ये चीज़ समझ लीजिए कितनी है, ट्वेंटी अपॉन थ्री दी गई है। ठीक है, और बताया गया है गति में कमी जोड़े गए डिब्बों की संख्या के वर्ग मूल के समानुपाती है। अब मुझे समझ आया जोड़े गए डिब्बों के वर्गमूल के समानुपाती है। अब डिब्बों के लिए क्या बोलते हैं, यदि आपको याद है तो आप कहोगे वैगन बोलते हैं। ठीक है, आर आ, ये कितना हो जाएगा, सॉरी क्या हो जाएगा? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल अंडर रूट, क्योंकि वर्गमूल के बताया गया है, यदि आप इसको इंग्लिश में पढ़ोगे तो बताया गया है reduce in the speed in train directly proportional किसके है भाई? The square root of wagon, ठीक है। तो यहाँ पे इसको मैंने डी लिख दिया, तो थोड़ा छोटा हो गया है तो आर इनवर्सली डब्ल्यू आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर बताया गया है यदि चार डिब्बे जोड़ें तो इंजन की गति जो हो जाती है वो कितनी हो जाती है, fifty upon nine metre second हो जाती है। मैं बोलूँ जैसे ही आपने यहाँ पर क्या लगाए, मैं बात करूँ यहाँ पर, अच्छा इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, आर, यहाँ पर तो आपका के अंडर रूट डब्ल्यू आएगा, और यहाँ पर देखोगे तो R upon under root W बराबर के आ जाएगा। इसमें हमें वैल्यू पुट करनी है। मैं बोलूँ आपसे, मैं यदि पूछूँ आपने कितने डब्बे लगाए अभी, क्वेश्चन के हिसाब से चार लगाए हैं, ठीक है। और जो हमें बताया गया है इसकी जो स्पीड रिड्यूस होती है, आर क्या है, फॉर रिड्यूसिंग स्पीड की मैं बात कर रहा हूँ। तो मुझे यदि पहले इससे पहले देखें, इसमें बताया गया जैसे ही आपने चार डिब्बे हट लगा, लगाए हैं तो स्पीड इतनी बची हुई है मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब इस चीज़ को समझने के लिए थोड़ा सा मैं कहता हूँ, आप गाड़ी 100 किलोमीटर प्रति रफ्तार से चला रहे थे, ठीक है, आपकी गाड़ी की हवा थोड़ी सी खिसक गई, जिसके कारण से अब आपकी गाड़ी कितने, मैं बोलूँ 80 किलोमीटर प्रति आर से भाग रही है, ठीक है। यानी पहले कितने की भाग रही थी, आप कहोगे सर ट्वेंटी अपॉन थ्री से भाग रही थी, और अब जो बताया जैसे ही आपने क्या लगाए हैं यहाँ पर चार डिब्बे लगाए, जिसके कारण स्पीड ये हो गई है। तो भाई यहाँ से आप क्या करोगे, मैं पूछूँ आपकी गाड़ी की स्पीड कितनी कम हो गई है, तो आप कहोगे सर यहाँ से, क्योंकि ये हंड्रेड है और ये एट्टी है, तो तुरंत समझ आ रहा होगा कि सर यहाँ पर बीस किलोमीटर प्रति आवर्स हमारी कम हो गई है हवा कम होने की वजह से। इसी तरीके से मैं बोलूँ इसको निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, इसको इससे माइनस करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा, आप बोलोगे बिल्कुल कर दीजिए, ठीक है। तो हम कर लेते हैं इसको सॉल्व कि ट्वेंटी अपॉन थ्री माइनस मैं फिफ्टी अपॉन नाइन करता हूं तो क्या हो जाएगा भाई, यहां से तो एलसीएम ले लोगे तो कितना आएगा, नाइन आ गया, ठीक है। यहाँ पर नाइन करोगे तो तीन, यानी साठ, साठ में से पचास जाएगा तो यहाँ पर आ गया होगा टेन मीटर पर सेकेंड। यानी जैसे ही आप, मैं आपसे कहूँ कि क्या लगाते हो मेरे भाई, चार डिब्बे जोड़ते हो, तो इसकी स्पीड जो कम होती है ten by nine metre per second speed क्या होती जाती है, डाउन हो जाती है। ये चीज़ आपको याद रखना है। आप कहोगे बिल्कुल सर। और मैं पूछूं स्टार्टिंग में इसकी स्पीड कितनी थी, आप कहोगे ट्वेंटी बाई थ्री थी। अब इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि रेलगाड़ी को इतना चलाना है कि वो ढड़के बस, यानी चाहे चींटी की चाल से चले या कछुए की चाल से चले, चलनी चाहिए, रुकनी नहीं चाहिए, लेकिन कितने ज़्यादा से ज़्यादा हम डिब्बे लगा सकते हैं उसमें, ये हमारा क्वेश्चन है। ठीक है, आप कहोगे बिल्कुल। मैं कहूँ मेरे भाई इनिशियली स्पीड कितनी है इसकी, ट्वेंटी बाई थ्री है। यदि मैं एक फॉर एग्जांपल आप भाग रहे थे 100 मीटर किलोमीटर की रफ्तार से, मैंने कहा मुझे आपकी, आपकी जो रेलगाड़ी है वो 100 किलोमीटर प्रति रफ्तार से भाग रही है, मैं कहता हूँ इसको इतनी तेज़ी से बस भागना चाहिए कि ये केवल ढड़के, ठीक है, या कछुए की चाल से चले। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले तो कोई भी ऐसी चीज़ लगा दो इसके पीछे कि ये बिल्कुल जीरो हो जाए। क्या हो जाए, यानी 100 किलोमीटर प्रति रफ्तार से भाग रही थी गाड़ी और वो रुक जाए, खड़ी हो जाए, इतना करेंगे। और फिर उसमें से हम थोड़ा सा या एक डिब्बा निकाल देंगे रेलगाड़ी का, तो भाई ये 100 से तो नहीं चलेगी, हम कह रहे हैं किसी से भी चलेगी लेकिन चल तो रही होगी। आप कहोगे बिल्कुल ठीक है। तो मैं क्या कह रहा हूं आपको कि पहले ये किससे चल रही थी, ट्वेंटी अपॉन थ्री से चल रही थी, ठीक है। अब मुझे इसको जीरो करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा, आप कहोगे बिल्कुल। तो मुझे रिड्यूस इसकी स्पीड कितनी करनी है, जो ये दी गई है ट्वेंटी अपॉन थ्री दिया गया है, इससे कम करना है, आप कहोगे बिल्कुल। और मैं बोलूँ कितने डिब्बे लगाने हैं, यही तो हमें जानना है, तो बस कर देते हैं इसको सॉल्व। तो हम क्या करते हैं, टेन अपॉन क्या आ जाएगा, यहाँ से नाइन आएगा, अंडर रूट में बात करूँ कितना आएगा, फोर आएगा, बराबर में जो इसके आएगा ट्वेंटी अपॉन आप देखोगे थ्री आ जाएगा, इंटू अंडर रूट कितना आ जाएगा, डब्ल्यू आ जाएगा। ये चीज़ समझ आई होगी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, दस से इसको काटूंगा, ये दो बार जाएगा, आप कहोगे ठीक है। तीन से इसको काटूंगा, ये तीन बार जाएगा, और इसका अंडर रूट खोलूंगा भाई तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और <clears throat> six का यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये तो ट्वेल्व हो गया। तो यहाँ से हमने देखा अंडर रूट डब्ल्यू की वैल्यू कितनी आ रही है, टू आ रही है वोगन की, ठीक है। और मैं इसका क्या करता हूँ, दोनों साइड स्क्वायर करता हूँ तो ये तो कट जाएगा और ये कितना हो जाएगा, एक सौ चवालीस हो जाएगा। इस पर तो मेरे भाई मेरी रेलगाड़ी रुकेगी, खड़ी हो जाएगी। अब मैं इसमें से एक बोगी जैसे ही निकाल दूंगा तो वह चाहे कछुए की चाल से चले बट चलना स्टार्ट हो जाएगी, यानी यहाँ पर कितने 143 हमारा आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बताया गया। तो मुझे बताया गया है किसी निश्चित दूरी को तय करने वाली रेलगाड़ी की चाल यानी स्पीड, स्पीड लगने वाले समय के, ठीक है, जो भी इसका समय लगता है उसका क्या बताया गया है, व्युत्क्रमानुपाती है, वन अपॉन टी हो जाएगा किसके, वर्गमूल के, तो यहाँ पर अंडर रूट दिया जाएगा, ये बताया गया है। यदि 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही तो चार घंटे में कितना समय लगेगा? इसकी वैल्यू मुझे स्पीड कितनी दी गई है, आप देखोगे 40 दी गई है यहाँ से, ठीक है। इसको हटाऊंगा तो इक्वल आएगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, के आ जाएगा, ठीक है। और इसकी मैं करूँगा अंडर रूट कितना था मेरे भाई, फोर था, ठीक है। तो ये सॉल्व होके यहाँ से आप देखोगे के की वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी, 80 आ जाएगी, क्योंकि यहाँ से दो बचेगा, चालीस दूनी अस्सी, ये के की वैल्यू मुझे मिल गई है। अब दोबारा इसी में लगाना होगा, तो आप देखोगे किसमें, एस बराबर के अपॉन अंडर रूट टी, इसको मैं लिखा रहने देता हूँ, ठीक है। तो अब मुझे पास किसकी है, के की वैल्यू है, और मुझे इसमें वह दूरी ज्ञात कर, स्पीड दी गई है। अब कितनी दी गई है, 60 किलोमीटर प्रति घंटे मुझे दी गई है, ठीक है, 60 किलोमीटर प्रति आवर्स मुझे दे दी गई है। और बताया गया है कितना समय लगेगा, टाइम हमसे पूछा गया है, और यहाँ पर क्या दिया गया है, 80 अपॉन अंडर रूट टी मुझे दिया गया है। अब इसको आपको सॉल्व करना है तो ये हो जाएगा भाई, कैसे होगा देखते हैं भाई। ये तो जाएगा कितने बार, तीन बार, ये चला जाएगा चार बार, ठीक है। तो इसको यहाँ लाओ, इसको यहाँ, तो हमने देखा अंडर रूट टी बराबर हमारा कितना आ रहा है, फोर बाई थ्री, और मुझसे टाइम पूछा गया है तो इसको अंडर रूट करोगे तो ये सिक्सटीन और ये कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, ठीक है। इसको काटोगे तो नौ एकम नौ हो जाएगा, यहाँ से सात बचा और यहाँ पर नौ, यानी ऑप्शन ए हमारा आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बताया गया है एक बस किसी निश्चित दूरी को एक समान चाल से किसी समय में तय करती है। बस की गति तय की गई दूरी के, बस की जो गति है यानी स्पीड, स्पीड बताया गया है हमें, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या इनवर्सली क्या है, समानुपाती है किसकी, दूरी की। डिस्टेंस की मैं बात करूं तो भाई यहाँ पर तो क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। और साथ ही मुझे क्या बताया गया है, बस द्वारा लगे गए समय के वर्ग मूल के व्युत्क्रमानुपाती है, तो ये भाई अंडर रूट टी हो जाएगा। इसको मैं सही तरीके से लिखूं तो बराबर आप देखोगे के डी अपॉन कितना आ जाएगा, अंडर रूट टी आ जाएगा। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब इसे हम सॉल्व करते हैं। यदि बस 60 किलोमीटर की दूरी, ठीक है, डिस्टेंस तो मुझे बता दिया गया है कितना, आप देखोगे 60 किलोमीटर, ये तो के रहेगा ही रहेगा। और साथ ही बताया गया है 40 किलोमीटर प्रति आवर्स की रफ्तार से, कितने से, 40 किलोमीटर प्रति आवर्स की, ये 40 किलोमीटर दिया गया है। टाइम बताया गया है चार घंटा, अंडर रूट फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये मुझे दिया गया है, इसको इससे काटोगे ये दो बार जाएगा, ठीक है, और ये टू बाई यहाँ पर तो इसको करोगे तो थ्री आ जाएगा, और ये इसको करोगे तो टू हो जाएगा, यानी दो, यानी चार बटे तीन हमारा आंसर के की वैल्यू जो आई है वो चार बटे तीन आ गई है। अब मुझसे पूछा क्या गया है, तो ज्ञात कीजिए चवालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से स्पीड कितनी दी गई है, फोर्टी फोर दी गई है, ठीक है।
और नौ घंटे का मैं दूरी कितनी तय करेगी, मुझे नाइन आवर्स, ठीक है, यानी ये नाइन की वैल्यू है, के की वैल्यू हमारे पास है कितनी है, तो आप देखोगे फोर बाई थ्री है, और निकालना क्या है, कितनी दूरी यानी डिस्टेंस हमसे पूछी गई है, ठीक है। इसको करना है, आ जाएगा, चार से इसको काटोगे ये ग्यारह बार जाएगा, ठीक है, और इसको रूट हटाओगे तो कितना होगा, थ्री इंटू थ्री यानी नौ आ जाएगा, नाइन्टी नाइन बराबर डी, यानी डिस्टेंस जो हो जाएगी हमारी कितनी हो जाएगी, नाइन्टी नाइन किलोमीटर हो जाएगी। आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। यदि क्लास पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।